आज हम इस लेक्चर में आपको फाइव किंडम्स के बारे में बताएंगे फाइव किंडम्स क्लासिफिकेशन सिस्टम 1967 में रॉबěٹ विटिकर ने फाइव किंडम्स क्लासिफिकेशन सिस्टम इंडिडिूस कर आया ये क्लासिफिकेशन इन दो करेक्टरिस्टिक्स की बेसिस पर की गई कि जानदर प्रियोक्रियोटिक है ये ये यूडियोटिक और हैटरोट्रोफिक है या आटरोफिक Preocriotic Cell वो Cell है जिसमें नुकलियोस मुझूद नहीं होता इन सेल्स में नुकलियर मेंब्रेंड और सेल ओर्गिनल्स भी मुझूद नहीं होते Preocriotic Cell के वहतरीन इक्जांपल्स पाक्टेरिया और ब्रो ग्रीन अल्जी हैं Eucreotic Cell Eucreotic Cell वो सेल होते हैं जिनमें और जानवरों का शिकार करते हैं ओटो ट्रॉफ्स ओटो ट्रॉफ्स वो अर्गिनिजम्स होते हैं जो अपनी हुराक रोशनी, पानी, कार्बन डायोकसाइड और दूसरे कैमिकल्स के इस्तमाल से खुद तयार करते हैं अब हम इन फाइव किंग्डम्स को मजीद डिसकस करते हैं किंग्डम मॉनेरा, किंग्डम प्रोटिस्टा, किंग्डम फंजाई, किंग्डम प्लांटी, और किंग्डम एनिमेलिया किंग्डम मॉनेरा इस किंडम में मौझूद तमाम जानदार प्रोक्रियोटिक होते हैं यानि इन में नूक्लियोस मजूद नहीं होता किंडम में मौझूद प्रोक्रियोस हेडरोट्राफ्स होते हैं यानि वो अपनी खुराक खोद तयार नहीं कर सकते किंग्डम मॉनेरा में मौजूद तमाम जानदार unicellular होते हैं लेकिन मॉनेरियंस की कुछ इकसाम चेन बना कर भी रहती हैं इस इमेज बे हम देख सकते हैं किस तरह मॉनेरियंस एकटे होकर एक चेन की शकल इफियार कर लेते हैं इसी तरह कुछ मोनेरियन्स, कोलूनीज की शकल में भी रहते हैं किंडम प्रोटिस्टा इस किंडम में यूक्लियोटिक जानदार मौजूद होते हैं यनि इनके सेल्स में नूक्लियोस मौजूद होता है इस kingdom में unicellular और simple multicellular जानदा रखे जाते हैं प्रोटिस्ट की तीन बड़ी एक्साम है इन में से कुछ पौदों से मुशाबा होते हैं क्योंकि इन में cell wall और chlorophyll होता है इन में से कुछ जानवरों से मुशाबा होते हैं इन में cell wall और chlorophyll मौजूद नहीं होता इन में से कुछ जानदार पैरासाइड होते हैं और ज्यादा तर फंजाए डिकमपोजर्स होते हैं जो सादा नामियाती मादों को जजब करते हैं मश्रूम इसकी एक आम मिसाल है किंग्डम प्लान्टी इस किंग्डम में यूक्रियोरिक मल्टी सेल्वलर और्टोटॉफ शामिल होते हैं यनि पौदे फोटो सिंथिस के जरीए अपनी खुराक खुद तयार कर सकते हैं इनके cell wall में cellulose मौजूद होता है इन में मल्टी सेल्वलर सेक्स ओर्गन्स भी पाए जाते हैं ज्यादत और पौदे खुश्की पर मौजूद होते हैं लेकिन इन मेंसे कुछ पानी में भी पाए जाते हैं इस किंग्डम में पाए जाने वालों की मिसालें मौस, फर्ण और फूलदार पौदे हैं किंग्डम एनिमेलिया इस किंग्डम में यूक्रियोटिक मल्टी सेल्वर हेट्रोट्रोफ शामिल है इनके सेल में सेल वाल और क्लोरोफिल मौजूद नहीं होते इसलिए ये अपनी खौराक को त्यार नहीं कर सकते हैं तमाम किंग्डम के करेक्टर्स्टिक्स को डिसकस करने के बाद हम इन किंग्डम का कंपारिजन कर सकते हैं इन किंग्डम का कंपारिजन हम इस स्पेसिस पर करेंगे ताइप आफ सेल, हेट्रोट्रोफिक यूर और्ट्रोट्रोफिक न्यूक्लियर मेंब्रेन की मौजूद की और मल्टी सेल्वर और्गिनजेशन ताइप आफ सेल तमाम किंडम में से सिर्फ किंडम मौनेरा में मुझूद जानदार प्रोक्रियोटिक होते हैं और बाकि तमाम किंडम में मुझूद जानदार यूक्रियोटिक होते हैं हेटरोटोफिक और और्टोफिक Monerian ज्यादा तर heterotrophic होते हैं लेकिन इन्ही में कुछ एक्साम photosynthesis कर सकती है यनि इस kingdom में heterotrophic और autotrophic दोनों जानदार मुझूद होते हैं kingdom Monera की तरह kingdom Protista में भी दोनों जानदार यनि heterotrophic और autotrophic मुझूद होते हैं लेकिन इसके बरक्स kingdom fungi और kingdom animalia में सिर्फ hydrotrophic और kingdom planting में सिर्फ autotrophic जानदार शामिल होते हैं थर्ड comparison हम nuclear membrane की मुझूद की बेसिस पर करेंगे सिर्फ kingdom Monera में nuclear membrane मुझूद नहीं होती जबकि बाकी तमाम kingdom में मुझूद जानदारों में nuclear membrane मुझूद होती है लास्ट comparison kingdom में मुझूद जानदारों में multi cellular organization की मुझूद की बेसिस पर होता है kingdom Monera और kingdom Protesta में मुझूद जानदार multi cellular नहीं होते जबकि kingdom fungi और kingdom planting और kingdom animalia में multi cellular जानदार शामिल होते हैं